नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दैनिक राशिफल सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 4 अक्टूबर 2023 बुधवार का दिन है। आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि, नक्षत्र है रोहिणी। व्यतिपात नामक योग बन रहा है। अभिजीत मुहूर्त नहीं है। राहु काल का समय दोपहर 12 बजे से दोपहर एक तीस तक। राहु काल के समय में कोई भी नहीं और शुभ कार्य ना करे, विघ्न आ सकती है। बात करते हैं आज के राशिफल की। तो मेष राशि वालों, आज का दिन अच्छा है। धन लाभ के योग बने हुए हैं, लेकिन दूसरों के निजी मामलों में आप दखल मत दीजिएगा। और आज परिवार में जो भी समस्याएं थी उसका समाधान निकलेगा। पारिवारिक कार्यक्रम में सम्मिलित हो सकते हैं, मित्रों का सपोर्ट मिलेगा और यात्रा वगैरह आज टाल दें तो ज़्यादा अच्छा है। हालांकि आपका स्वास्थ्य आज बेहतर बना रहेगा। आज के दिन थोड़ा सा सावधान रहना है, किसी से बहस में मत पड़िएगा। रचनात्मक कार्य सफल होंगे, किसी प्रबुद्ध व्यक्ति का मार्गदर्शन मिलेगा। यात्राएं मनोरंजक है, मनपसंद भोजन का आनंद लेंगे और इस समय व्यापार व्यवसाय भी उत्तम चलेगा। घर बाहर प्रसन्नता बनी हुई है। असमंजस में होने के कारण किसी फैसले को हो सकता है समय पर ना ले पाएं। सरकारी नौकरी कर रहे हैं तो आज लाभ की संभावना है। प्रेम जीवन में हैं तो अपने लव के स्वास्थ्य की चिंता हो सकती है। आज किसी भी तरह का निवेश करने के पहले सोच समझ लें, फिर करें तो उत्तम है। हालांकि स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, निर्धन को कुछ दान कर पाए धन वगैरह का तो अच्छा रहेगा आपके लिए। जो विद्यार्थी हैं करियर के मामलों में बढ़िया है, क्योंकि पदोन्नति के योग हैं। स्टूडेंट के लिए भी अच्छा वक्त चल रहा है, पद प्रतिष्ठा बढ़ेगा और जॉब में प्रगति भी है आपके लिए। हालांकि ज़्यादा तनाव लेने से बचें, इजी तरीके से चीज़ों को आप लें। और वैसे आज यात्रा से बचना है, घर से दूर मत जाइए। अगर जाते हैं किसी के साथ जाएं या घर में सबको बता कर जाएं आप कहाँ जा रहे हैं, किससे मिलने जा रहे हैं। वैसे मित्रों के साथ मेलजोल बढ़ाने में कामयाब होंगे। स्वास्थ्य का भी ख्याल रखना है। उत्साह उमंग है और संतान के दायित्वों की पूर्ति होगी। रिश्तों में मजबूती भी आने के योग बने हुए हैं आपके लिए। हालांकि कुछ मामलों में धन तो आ रहा है पर खर्च भी होंगे। कहीं यात्रा वगैरह की योजना को रुकिए और शुभ व्यय खर्च यानी शुभ मंगल चीज़ों में खर्च होगा। देर शाम संतान की तरफ से आपका मन प्रसन्न रहेगा। कार्य क्षेत्र में आपकी मेहनत से आपको बड़ी सफलता मिलेगी और आज किसी लंबे समय से रुके हुए कार्य के पूर्ण होने से भी खुशियां हैं। हालांकि अपने कीमती सामान को सुरक्षा दें, अच्छे से रखें, कहीं चोरी ना हो जाए, खो ना जाए। आपका मोबाइल है, पर्स है, गहने हैं, इसका ख्याल रखिएगा और विरोधियों की चाल को भी समझिए। हर किसी पर भरोसा करना सही नहीं है। खासकर अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें, हेल्दी डाइट लें। परिवार में चूंकि कोई मंगल कार्य होंगे, विदेश से कोई लाभ होने के भी योग इसमें बने हुए हैं आपके लिए, तैयार रहें। तो आज कागजात अच्छे से जांच कर ही कोई सौदा कीजिएगा तो अच्छा रहेगा। और कामकाज के मामलों में थोड़ी बहुत अड़चने हैं, बड़ा टेंशन नहीं है। शुभ रंग नीला, भाग्य साथ निभाएगा 80%, भाग्यांक 3 है। व्यस्त दिनचर्या के बावजूद आप फिट हैं। बस एक सोच को बेहतर कीजिए। दिन की शुरुआत योगा एक्सरसाइज से कीजिए। जीवन साथी के साथ मिलकर भविष्य के लिए कोई आर्थिक योजना बनाएंगे और आज खुशियों से भरा दिन है। हालांकि अगर आप अपने साथी के साथ बाहर जाते हैं तो अपने व्यवहार को नर्म रखें। महत्वपूर्ण व्यवसायिक सौदे करते समय दूसरों के दबाव में मत आए, दिल दिमाग खुला रखें, निर्णय सोच समझ कर लें। सारे काम पूरे करके शाम के समय किसी पार्क या एकांत स्थान पर थोड़ा बिताना चाहेंगे। हालांकि वैवाहिक जीवन सुकून भरा है। विद्यार्थियों के लिए वह अच्छा वक्त है, बस पढ़ाई करना है और बेवजह समय बर्बाद नहीं करना है। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।